मात श्री नर्मदे हर। मात श्री नर्मदे हर। परम सौभाग्य की बात है कि एक बार फिर स्वामी देव स्वरूपानंद जी से हमारी मुलाकात हो रही है, उनका सानिध्य हमें प्राप्त हो रहा है, जो कि उज्जवल भारत अभियान को लेकर लगातार भ्रमण पर रहते हैं और नदियों के संरक्षण के लिए नदियों के किनारे किनारे भ्रमण करते रहते हैं। माँ नर्मदा के तट पर भी उनका यही प्रयास रहा है, लगातार पैदल नर्मदा परिक्रमा करते रहे हैं। उनकी शायद तीन परिक्रमा पूर्ण हो चुकी है, यह मेरे ख्याल से चौथी परिक्रमा होगी पैदल। इस बार परिक्रमा के दौरान इनका मंडला आगमन हुआ है। आइए उनके इस प्रयास को लेकर, उनके उज्जवल भारत अभियान को लेकर, नदियों के संरक्षण को लेकर कितने सफल हो पाए हैं वे और आगे क्या प्रयास हैं, इसको लेकर चर्चा करते हैं। महाराज जी नर्मदे हर।
जी नर्मदे हर प्रभु।
महाराज जी चौथी बार आपसे संपर्क हो रहा है, फिर आप परिक्रमा पर हैं। बेसिक रूप से नर्मदा परिक्रमा तो दीपावली कार्तिक पूर्णिमा के बाद से लोग प्रारंभ करते हैं, जब चतुर्मास पूरा होता है।
जी जी जी।
आपने दशहरा से प्रारंभ किया, उसके पीछे क्या उद्देश्य,
देखिए, इसमें किसी भी प्रकार के संशय करने की आवश्यकता नहीं है। चतुर्मास का जो समय होता है वो वर्षा की वजह से होता है कि वर्षा में कोई ना चले, उसको असुविधा ना हो, उसको परेशानी ना हो, इसलिए उनको रोका गया। ये हमारी लोक पद्धति है, लोक परंपरा है। एक तो देखिए क्या लोक में रहते हैं हम लोग, एक लोक आ, मतलब लोक दृष्टि से देखा जाए तो हम लोगों को ये सब मानते हैं, एक लोक परंपरा होती है। जैसे आ, हम लोग कहते हैं कि यहाँ हमारे दादाजी ने पूजा की थी, फिर उनके दादाजी के पिताजी ने की थी, फिर उन कोई किसी प्रकार का संशय करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि माँ की और भगवती की उपासना के लिए कोई भी ऐसा समय नहीं है कि जिसको चुना जाए। हर समय, कोई भी समय, किसी भी समय आप शुरुआत कर सकते हैं और ये कोई चर्चा का विषय मैं नहीं मानता इसको। और चतुर्मास तो वैसे भी आजकल दो माह दो माह का होता है, दशहरा के बाद तो सब कुछ शुरू हो जाता है। बल्कि बहुत अच्छा है, आपने अच्छा पूछा है, लोगों को जानकारी होनी चाहिए। मैंने ही परिक्रमा शुरू नहीं की है, मेरे साथ में देखिए एक दंडी स्वामी जी हैं, उन्होंने भी की है, उन्होंने भी की है, और लगभग पचास लोगों ने परिक्रमा शुरू की। और एक बहुत बड़ा उदाहरण है कि बरमान घाट से आज से दो साल पहले दिग्विजय सिंह जी ने यहाँ से परिक्रमा की थी, वो सबको पता है। तो ये तो चलता रहता है। शुभ कार्य के लिए, शुभ कार्य के लिए कोई मुहूर्त की ज़रूरत नहीं है। अगर भैया आपको अगर ये सब करना है तो आप गलत कार्यों से परहेज करिए। चतुर्मास में आप धूम्रपान मत करिए, दारू मत पीजिए, नशा मत करिए, शोषण मत करिए, अपराध मत करिए, भ्रष्टाचार मत करिए। आप इन चीज़ों का नियमों में लाइए, आप गलत से परहेज करिए, चतुर्मास में करिए। हम तो कहते हैं चार महीने के लिए परहेज कर लीजिए। धार्मिक आयोजनों में या धार्मिक कार्यों के लिए कोई परहेज करने की आवश्यकता नहीं है। ये मेरा निजी सिद्धांत है, मेरी निजी आस्था है।
क्या मन लेकर चलें इस बार?
देखिए, ये मेरी चतुर्थ पैदल परिक्रमा है और मैं मानता हूँ कि मेरा पूरा जीवन ही एक परिक्रमा की तरह है, क्योंकि एक जगह तो रहने वाला हूँ नहीं। जब तक संकल्प की सिद्धि नहीं होती है, हम लोगों का जो विचार है, विचार क्रांति है, माँ के दर्शन के साथ साथ में एक ये हमारी आध्यात्मिक परिक्रमा तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ हम लोग सामाजिक यात्रा को लेके चलते हैं। जैसे पिछली बार भी हम लोगों ने जो है एक जागरूकता का अभियान चलाया और माँ नर्मदा जी के तट पर बसे हुए जो लोग थे उन लोगों से हम लोगों ने संवाद किया कि किस स्थिति में माँ का प्रवाह बहता रहे और माँ के तटों को स्वच्छ किस तरह से बनाया जा सके, ये सभी विषयों पर हम लोगों ने चर्चा की और उसी को लेके हम लोग ये लगातार यात्राएं करते हैं। और ऐसा नहीं है कि हम यहाँ संवाद ना करें तो कुछ ना हो, हम यहाँ संवाद करते हैं, एक मौन रूप में संवाद करते हैं। यहाँ भले ही हमें कोई व्यक्ति ना मिले, लेकिन हम यहाँ से समझ लेते हैं और यहाँ की समझ को हम ऐसे सक्षम लोगों के बीच में जाके कहते हैं जहाँ से उसका समाधान हो सके। अगर हम यहाँ कहेंगे कि यहाँ सफाई नहीं है, ये है, वैसा है, ये सारी चीज़ों का समाधान तत्काल नहीं हो सकता है, इनमें समय लगता है। तो इन्हीं सब चीज़ों को हम यहाँ से देखने के बाद ऐसे सक्षम लोगों के पास इस बात को पहुँचाएँ ताकि वो लोग इसको फॉलो करें और इसको पूरा करवाएं। उनके बीच में हम अपनी बात को रखते हैं। ऐसा हमारा निरंतर प्रयास रहता है, चाहे वो नर्मदा जी की बात हो, गंगा जी की बात हो, यमुना जी की बात हो, बेतवा जी की बात हो, लगातार नदियों की यात्राओं का हमारा दौर है।
स्वामी जी, आपने समय दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नर्मदे।
नर्मदे हर, नर्मदे हर।